हाई फ्रेंड्स वेलकम तो मैं आट्टेक चैनल तो आज मैं एक काम करता हूं मिट्टी का बहुत सरा काम अप लोगों को दिखाया आज थोरा सिमेंट का कुछ काम दिखाते हैं ठीक है तो यह मेरा फुराना कुछ काम है रिसेंट यह काम कतम किया इसका पेंट मतलब कालर करने का बाद भी मैंने दिखा रहा हूं ठीक है तो यह सिमेंट का काम बहुत दिन से मैं सोच रहा हूं आप लोगों को दिखाया कैसे करता हूं मैं काम यह डायरेक्ट सिमेंट और सेंड लेके यह बनाता हूं डायरेक्ट वा तो इसका कैसे मैं करता हूँ, इसका process क्या है, ये थोड़ा अंदाजा आप लोग को मिल जाएगा, कुछ process मैं इसमें करके दिखाता हूँ, जैसा मिट्टी में काम करता हूँ, ऐसा यहाँ पर, cement और बालू, मतलब sand, इसका percentage आप लोग को धियान देना पड़ेगा, कुछ detail, मतलब ज्यादा detail होगा, तो उसमें आपको, मतलब 1 is to 1, मतलब 1 cement और 1 sand, और ज्यादा detail नहीं होगा, थोड़ा बड़ा काम है, दूर से देखेंगे, तो उसमें 3 is to 1, मतलब 3 sand, और 1 cement मिला के भी काम कर सकते, तो ये काम करते करते, ये अंदाजा आपको हो जाएगा, ये जो मैं आप काम देख रहा है, इसका कुछ process आप लोग को दिखाते हैं, ठीक है, तो शुरू करते, देखें, यहाँ पर मैं कुछ base पहले कर चुका हूँ, इसका वीडियो मैंने खीचा नहीं था, तो फिलाल आप लोग को अंदाजा मिल जाएगा, ये जो मैंने surface, एक surface मैंने डाला, इसमें cement घोला, मतलब raw cement को, पानी से जो घोला बोलते, इसको brush से drawing का अंदर अंदर इसको लगा दीजिए, ठीक है न, मतलब wall, surface और आपका जो काम है, ये दोनों चिपक जाए, ठीक है न, तो इसलिए आपको घोला पहले लगा देना पड़ेगा, उसके बाद आप धीरे-धीरे-धीरे-धीरे मसला, मतलब जो cement और sand का मसला है, इस इसमें मैंने देखिए, कूर्णी बोलते है, जिसमें राजमिस्त्री लोग, जिसको brick का घर बनाने का जो काम करता है, तो ये लोग यूज करता है, जो कूर्णी बोलते, जो iron और wooden handle का जो tools होता है, जो market में available है, वही same tools, छोटा बारा media step का मतलब काम का हिशाब से, detailing का हिशा जाता है, तो ये लेके ये काम करना पड़ता है, ज्यादा detailing होगा, तो अपना हिशाब से भी tools आप बना सकते है, ठीक है, यहाँ पर मैंने देखिए, जो face बनाने का कुछ detailing मैं आप लोगो दिखा रहा हूँ, तो face भी मैंने यहाँ यहाँ पर direct complete करेंगे, मतलब आप कोई specific portrait बनाना चाते हैं, तो उस टाइम आपको मिट्री में बना के, plastered up Paris से मोल लेके, उसके बाद आपको cement casting करके, मतलब वाल पे tiles जैसे लगाते हैं, वाल पे लगाना पड़ेगा, और कुछ असान कोई portrait होगा, और practice सही से हो जाए, आपका skill हो जाए, तो आप direct way काम कर सकते हैं, यह जो portrait मैंने बना रहा हो, यह भी specific एक writer है, तो इसमें क्या, उसका portrait थोड़ा असान लगा मेरे को, तो मैंने इसलिए इसको directly complete करेंगे, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे भी आप देखिए, जैसे आप clay mural मैंने बनाता हूँ, उसमें भी मैं grid बना के काम करत यहाँ पे भी मैंने grid बना लिया, यह कुछ size का इधर उधर ना हो जाए, proportion ठीक है न, तो इसलिए मैंने grid बना लिया, उसके बाद drawing किया, drawing का अंदर-अंदर मैंने पुट्टील, मतलब जो घोला लगा है, सिमेंट घोला, और उपर से यह काम सुरू किया, ठीक है, यहाँ प रहते रहते आपको काम complete करना पड़ेगा, यह ज्यादा सबसे ज्यादा मुश्किल काम है, मिट्टी में जैसा है कि आप धाग दिया, polythine में धाग दिया, तो next दिन आप काम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत ही problem है, क्योंकि यह बड़ा घंटा में यह टाइट होना सु तो इसलिए आपको ध्यान देना पड़ेगा, जिए एक दिन में खतम नहीं होगा, तो दुसरा दिन के लिए जब आप काम छोर के रखेंगे, तो किस सिचुएशन में आपको रखना पड़ेगा, कैसे उसको ज्यादा एक्स्ट्रा करके, काटिंग करके फेक देना और ज्यादा मुस्किल होगा, तो उसको तोड़ना पड़ेगा, यह तो लास्ट आपसेन है, और जितना आप होशके, एक दिन में कम्प्लीट कर सकते यह अंदाजार लगा के, आपको उसी हिसाब से आपको कम्प्लीट करते करते लेकर आना पड़ेगा, यह सिमेन का सबसे परिम बात है, ठीक है न, और एक बात जो है, आप देखिए यहाँ पे, मिट्टी में जैसा कोई सरपेश, गिला हो, मतलब सरपेश राफ है, तो उसमें स्मूथ करने के लिए आप पानी, स्पॉंज, ठीक है न, ब्रोस यह यूज़ करके, मैंने दिखाया, स्मूथ कर सकते, लेकिन यहाँ पे करना पड़ेगा आपको, मतलब 90% आपको कुर्णी से करना पड़ेगा, उसके बाद आपको इस टाइप का जारू आपको यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है न, जो रजमिस्त्री लोग आप देखे होंगे, जो जारू, हम लोग घर में भी यूज़ करते जो जारू होता है, फूल जारू बोलते, तो जारू को आप कट करके, छोटा-छोटा जिसमें, सौप्ट, हाड जो स्टीक उसको निकालके, सौप्ट हिस्सा लेके, वो छोटा से लाग से बनाके, रेडी रापना पड़ेगा, और उसको लेके, एकदम बहुत ही अच्छा से स्मूथ करना पड़ेगा, और जारू लगाते लगाते आप देखेंगे क्या अपर सरपेश स्मूथ हो जाएगा, ठीक है, और गीला रहते रहते आपको सरपेश भी कूर्णी से स्मूथ करना पड़ेगा, यह देखें मेडियम एक साइज है, ठीक है, तो चार-पांच-छे तायट का आपको यह बीर मर्कट से खरीड़ करना कोई लगा, दिहां डूमी करना संब्र én करंदद साथ, यह में देखे, मैंने देखिए यह माय हाज में ऐख लाप्स संब्द आखिती यह मेरे को बहुत अच्छा लगता है तो आप लोग ऐसे कर सकते राइट हैं में मैंने यूज नहीं किया क्योंकि राइट हैं में सिमेन लखने का चांस नहीं है और ग्लाब्स पैनने का बाद टूल्स पकड़ने से मुश्किल भी लगता है तो आप लोग अपना हिशाब से य 8 घंटा 9 घंटा काम कर रहा है तो हाथ में सिमेंट मत लगाई है तो हाथ खड़ाप हो जाएगा क्यमिकल रेक्षेन होगा अब देखिए धीरे-धीरे मतलब एक सर्पेस को कंप्लीट करके फिच से दूसरा अपर सर्पेस को डिटेलिंग में जाईए ठीक है ना मतलब नीच का और एक में बात है आप एक अठ्था पूरा मसाला लगा दिया तो क्या होगा गिर जाएगा ठीक है ना क्रैक आजाएगा तो इसलिए आपको ध्यान देना पड़ेगा उसके उसका जो अंदर जो पानी है वो पानी को जो वाल सर्पेस है वो सोक लेगा और नैचरली इसका एक एडिशिप टाइब का है सिमेन का जो अपना अपनी थोड़ा टाइट होते जाएगा तो टाइट होने का बाद अपर सर्पेस को एड़ किजिए फिर से अपर सर्पेस टाइट हो जाएगा तिसरा लेयर डालिए तो ऐसा करके आपको यह प्रोसिस जारी ड़ाखना मैं बना रहा हूं यह भी आरोन का टूल से यह भी मैंने क्ले का का म करने का टाइम भी करता हूं और नहीं तो छोटा और मतलब फैचुला टाइब भी यूज़ कर सकते तो अपना ही शाब से इसको आप खूद बना लीजिए और यूज़ कीजिए लेकिन यहां पर लगाने का टेक्निक थोरा शाँ आपको देखना पड़ेगा ठीक है ना फास्ट टाइम आप कोई काम करेंगे तो दिक्कत तो आएगा है मसला वाल पर लगाते जाएंगे तो उसमें दिक्कत आएगा तो कोई टेंशन नहीं है यह आलाग मेट्रियल है मेट्टिस से बहुत ही आलाग है तो काम करते करते यह शाब ठीक हो जाएगा ठीक है यह बालू को भी देखिए यहां पर दो टाइब का हो सकता है एक बार एक तो हो सकता है आप पूरा के पूरा मसला लगा दीजिए और काट कर दीजिए और दूसरा हो शकता है आप अलग अलग लेयार को भी छोटा मत्रो पैचुला लेके कुर्णी लेके आप अलग अलग लाइन का हिसाब से भी एड़ कर सकते हैं ठीक है ना और जो जाडू है उससे बीच बीच में म अच्छा रहता है जब सुक जाएगा उस टाइम में भी लगाना पड़ेगा जारू लेकिन आप बीच-पीच में इसको लगाते जाए जैसा मेट्टी में मैंने ब्रास पानी स्पॉंज कर साथ सर्पिस को स्मूथ करते जाता हूं इसमें भी आप जारू को बीच-पीच में लगाते जाए है ठीक है ना देखिए लीप को भी यहां पर थोड़ा हाड हो गया उस टाइम इसको एकदम ध्यान से कट कर दीजी तो टीटर लिंग निकल कर आ जाएगा और जारू से बहुत ध्यान से ठीक है ना यह गिला भी है तो यह टूटने का चांसेस रहता है तो इस टाइम बहुत ध्यान से आपको मतलब फोर्स का हिसाब से जहां पर लाइन आपको दिखाए दे रहा है उस हिसाब से आपको लगाना पड़ेगा जब आपको लगता है जो य बोला बनाया थे मतलब रो सिमेन का साथ पानी मिला के इसमें बाली नहीं है मतलब सेंड नहीं है इसको ब्रूस से आप उपर से लगाईए ठीक है तो आपका सरपेश जो है आपका सरपेश एकदम फसकला स्मूध हो जाएगा ठीक है जितना भी आप दिखाए देगा यह एक्चुली इंटेडियर और मतलब कम डिस्टेंस में आप जब दिखेंगे काम को उस टाइम यह ज़रूरी है नहीं तो दूर से आप देखेंगे बहुत हाइड में है जो तो उसमें ज्यादा ज़रूरी नहीं है जैसे आप सुचिए मैं एक काम किया बीस फीट उचाएक का बात स्टार्ट हो रहा है काम और वो काम भी पनड़ो फीट का एक फिगर है तो उसमें क्या होगा दूर से देखेगा तो उसमें जितना राफ होगा उतना अच्छा है ठीक है ना तो उस टाइम आपको लगाने का कोई जूरूरी नहीं है मतलब उसके ओपर पेंट आएगा प्राइमर आएगा तो अपना अपनी उसका सार्फिश एक स्मूथनेश आई जाएगा ठीक है ना तो ऐसा करके आपको ध्यान से यह घोला लगाना है जब लग जाएगा तो उसके बाद फीट से आपको वही साफ से आप लोग को थोड़ा बहुत तो नौलेज आएगी आप लोग प्रैक्टिस कीजिए घर में प्रैक्टिस कीजिए इसमें सार्फिश 100% आपको सिमेंट वाल ही रखना पड़ेगा प्लस्टा सार्फिश होना चाहिए ठीक है तो कमेंड में जोरू डालिये कैसा लगा ठीक है तो